देखे बच्छों, question number 121 है, ठीक है, 121 में देखे है, Na2Cr2O7 है और medium HD है, हम जानते हैं, K2Cr2O7, Na2Cr2O7 ठीक है, basically ये क्या होता है, strong oxidizing agent होता है, इसका काम क्या है, 1 degree के जो alcohol होते हैं, उसको ये बदलता है, acid में, ठीक है, और 2 degree का जो alcohol होता है, उसको ये बदलता है, ketone में, और 3 degree का जो alcohol है, उसको ये नहीं बदलता है, कर निकानलो, इसकी फरपराट सामने आ जाती है, ठीक है, तो उसे साब से देखे, ये क्या देख रहा है, आपको 2 degree, ketone में बदला, ये क्या देख रहा है, आपको Q122, थोड़ा देखने में डड़ावना है, लेकिन इसी कोई बात नहीं, देखे बच्चों, यहां पर क्या है, कि Acid है और Alcohol है, मैंने आपको हमेशा सिखाया है, Acid Plus का Alcohol, Acid Plus का Alcohol, जो है Acidic Medium में Dehydration करता है, और Dehydration के बाद आपको Aster देता है, यही बात हमने बढ़ा है, इसी ठीक है, तो गौर्च देखे, अब यहां पर काता है, The Use of, तो काता है, Which is true for the equilibrium reaction, ठीक है, The Use of Equimolar Quantity will give the greatest yield, इसा कुछ भी नहीं है, The Removal of Water, देखे, बोलेते हैं, Dehydration होता है, Removal of Water will increase the amount of Aster at equilibrium, ठीक है, जितना सही बात है, जितना ज़्यादा Dehydration होगा, है न, उतना ही ज़्यादा Esterification होगा, और system equilibrium में रहेगा, Basically क्या होता है, बच्चों देखे, इधर यह बनाया है, तो equilibrium देने का मतलब यहाए, कि जिसे इधर तो क्या होगा है, Dehydration होगा, तो Dehydration के बाद यह बनता है, और इसका अगर Hydrolysis कीज़ेगा, तो आपको यह देदेगा, स पिर जितना वाटर यहां से निकलेगा, अगर वो उसके साथ Hydrolysis करेगा, ठीक है, तो Hydrolysis करेगा, तो दो बारा वो क्या बनाएगा, Acid Alcohol बनादेगा, ठीक है, तो यह बात यहां पर बोलागा, Removal of Water will increase the amount of Ester at equilibrium, ठीक है, जितना Fastly S2 यहां से रिमूव होगा, उतना Fastly Ester आ एक Mild Oxidizing Agent है, ठीक है, Mild Oxidizing Agent है, करता क्या है, यह क्या करता है बच्चों, 1 degree को बलता है Aldehyde में, ठीक है, Mild है मतलब कमजोर है, 2 degree को यह बलता है Ketone में, तो इस तरह का यह कुछ काम करता है, लेकिन करता है क्या Oxidation, जैसे पहला में यह क्या कर दिया, Oxidation है, Reduction कर दिया, Edition of Oxygen Oxidation होता है, और Edition of Hydrogen Reduction होता है, इसमें देखे, क्या हुआ है, Reduction हुआ है, तो यह नहीं होगा, Option B में देखे, Oxidation हुआ है, 2 degree का Alcohol था, और 2 degree का Alcohol को इसने Ketone में बदल दिया, तो यह तो बिलकुल सही है, यहाँ देखे, कुछ गरबर ही कर दिया, यहाँ आपर देखे, C Double Bond को Acid में बदल दिया, तो इतनी तो इसके अंदर ताकत ही नहीं है कि Acid में बदल दे इसको, समझ के बात, Mild है, कमजोर है, खेट, देखे बच्चों, Question No.124, How many primary alcohol including Stereo Isomers are possible, तो देखे, Alcohol बोला है, अलकोल बोला है, सबसे पहला है, डियू निकाला है, कितना हा रहा है, 5 plus 6, माइनस 12 by 6, 6, 0 हो रहा है, डवल बोन बगड़ा नहीं होगा, और होता भी नहीं है, अलकोल में, लेकिन मैंने, इसलिए, डियू निकाला, क्या पता, जैसे माल लेजिए, जो कारवन का चैन होगा, उसमें, डवल बोन, अलकीन, वगरा, सिस्टम होगा, ठेक है, खैट, तो देखिए बच्चों, आपको क्या करना, इस तरह से, 5 कारवन का चैन बना लेना है, बना लिया साब, फिर यहाँ पर OH लगा देना है, देखिए, 1 डेगरी हुआ क्या, अब यह OH देखिए, कहां कहां जा सकता था, इस वाले पर जा सकता था, लेकिन प्राइमरी न करना पड़ेगा, यहाँ पर, एक मिधाईल को यहाँ अटेच करते, देखिए, भी प्राइमरी है, फिर उसके बाद यहाँ पर, यह OH हो गया, और आप यहाँ पर लगाईए, मिधाईल, तो देखिए, यह भी आपको प्राइमरी दिख रहा है क्या, अच्छा, लेकिन यह व सिरुम आइस हमेर्स का मतलब या हो गया, ओप्तिकल, उमेटिकल जो भी हो रहा होगा वो देखिए, अगर है तो बताइए, तो इसमें धेखिए, उसमें एक मिला, इसमें एक मिला, तो हमने चार करवन किजिए पर एक्सपरिमेंट कर लिया, आप चलیں तीन कारवन पर चलते तो OH को यहीं corner में fix किजिए तो यहाँ पर देखें दो methyl लगा दिया तो एक यह भी है और जो कि इस carbon पर तीनों के तीनों methyl group ही लगे हुए है तो इसका मनलोग क्या होगी है इसका मनलोग काईरल नहीं है तो total बता ही product कितने होगी तो तीन तो हो गए है और दो यह हो गया तो total पांच product बनेंगे ठीक है तो option नमर्डी इसका correct answer है अब बताईए question number 125 125 में बोलता है one phenyl ethanol तो सबसे पहले नमर्ड आपको यह तो पता होना चाहिए one phenyl ethanol का मतलब क्या है ethanol देखिए यहां पर बच्चों इस तरह का होगा ठीक है और one phenyl बोलाई इसका हमलो इसी position पर first वाले position पर basically क्या है कि OH यहां पर एक senior functional group है तो numbering इस पर कार से करेंगे कि OH को कम से कम number मिलना चाहिए यह देखिए one two two one phenyl ethanol भी होगा ठीक है को अधिकत नहीं है मतलब यह बनाना है सवाल उठता है कैसे बनेगा काता है can be prepared by the reaction of the benzyl dehyde तो benzyl dehyde भी बना लीजे चलिए देखिए यह इस तरह से हमने benzyl dehyde बना लिया चलिए बहुत बढ़िया आप काता है किस से बनाऊगा तो देखिए आप सही मायने में इस benzyl dehyde से हमें alcohol बनाना है लेकिन carbon की संग्या यह की ही बढ़नी चाहिए ठीक है अधिशा option number first में दिख रहा है आपको यह दोनों combine करके बच्चों grignaard reagent CH3 MGI बनाएगा क्या और grignaard reagent में आपको पता है कि ionic bond होता है तो यह यहां पर क्या निगेटिव ली चार्ज है तो यह निगेटिव चार्ज क्या करेगा इस carbon पर attack मारेगा attack मालेगा खुलेगा खुलने के बाद जो है इसको hydrogen मिलेगा proton देंगे proton देने के बाद यह alcohol देगा बोलोगे तो यहां दिया नहीं है बहुत सारे reactionation आपको मिलेंगे ठीक है जहां पर कुछ चीजहां नोन कर देता है तो simple सी बात है यहां पर phenyl ethanol बनाया है तो इसको 100% प्रोटोन तो मिलेगा ठीक है बच्चों तो finally अगर आप गौर से देखिए तो यह CH, यह OH हो गया और यहां पर देखिए आपको methyl बन गया तो बताए यह क्या है यह वही वाला product नहीं है जो आमें चाहिए तो option number A से ही correct answer मिलेगा अगर आपने B को try किया तो यहां पर carbon kitchen क्या बढ़ जाए तीन हो जाएगे फिर वह ethanol नहीं हो पर होकर क्या हो जाएगा propenol हो जाएगा ठीक है तो कुल मिलाकर आपका answer गलत हो जाएगा तो इसका answer होगा A